सुप्रभात बच्चों, पिछले तीन वीडियो में हिंदी ग्रामर के विषय में, हिंदी ग्रामर में हम संज्ञा, विशेषण और सर्वनाम के विषय में पढ़ चुके हैं। आज हम क्रिया के विषय में पढ़ेंगे कि क्रिया किसे कहते हैं और क्रिया कितने प्रकार की होती है। तो चलिए बच्चों, आज हम देखते हैं कि क्रिया किसे कहते हैं और क्रिया की परिभाषा क्या होती है। ऐसे शब्द हमें किसी काम करने या होने का बोध कराते हैं, वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। <clears throat> वो शब्द जिसे, जिससे किसी काम के करने का या होने का बोध हो, वो शब्द क्रिया कहलाता है। जैसे पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, खेलना, सोना। रमेश गाना गाता है, मोहन पुस्तक पढ़ता है, मनोरमा नाचती है, मानव धीरे धीरे चलता है, घोड़ा बहुत तेज भाग दौड़ता है। तो ये सब क्रिया के उदाहरण हैं। गाता है, पढ़ता है, नाचती है, दौड़ता है, चलता है, ये शब्द किसी काम के होने का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये क्रिया कहलाएंगे। क्रिया के रूप के विषय में अब हम पढ़ेंगे। क्रिया कितने प्रकार की है, होती है, इसके विषय में हम जानेंगे। क्रिया प्रमुख रूप से दो प्रकार की होती है, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। कौन कौन सी क्रिया? पहली अकर्मक क्रिया, दूसरी सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया, जिस क्रिया का फल कर्ता पर ही पड़ता है वह क्रिया अकर्मक कहलाती है। इस क्रिया में कर्म का अभाव होता है। जैसे श्याम पढ़ता है, इस वाक्य में पढ़ने का फल श्याम पे पड़ रहा है, इसलिए पढ़ता है अकर्मक क्रिया है।
जैसे राजेश दौड़ता है, सांप रेंगता है, पूजा हंसती है, मेघनाथ चिल्लाता है, रावण लजाता है, राम बचाता है। जैसा कि आप ऊपर दिए उदाहरणों में देख सकते हैं कि दौड़ता है, रेंगता है, हंसती है, चिल्लाता है, बचाता है आदि वाक्यों में कर्म का अभाव है एवं क्रिया का फल कर्ता पर ही पड़ रहा है, करने वाले पर ही पड़ रहा है। अतः ये उदाहरण अकर्मक क्रिया के हैं। अब दूसरा उदाहरण है क्रिया का सकर्मक क्रिया। जिस क्रिया में कर्म का होना जरूरी होता है वह क्रिया सकर्मक क्रिया कहलाती है। इन क्रियाओं का असर कर्ता पर न पड़ के कर्म पर पड़ता है। जैसे विकास पानी पीता है, इसमें पीता पीता जो है उसका कर्ता पर नहीं पड़ता है, कर्म पे, पानी पे पड़ रहा है, तो वो सकर्मक क्रिया है। सकर्मक क्रिया के कुछ उदाहरण इस प्रकार है। रमेश फल खाता है। अगर रमेश खाता है तो वो अकर्मक क्रिया है, लेकिन रमेश फल खाता है तो सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। सुदर्शन गाड़ी चलाता है, मैं बाइक चलाता हूँ, रमा सब्जी बनाती है, सुरेश सामान लाता है। जैसे कि आप ऊपर दिए गए उदाहरणों में देख सकते हैं, क्रिया का फल कर्ता पर ना पड़ के कर्म पर पड़ रहा है, अतः ये उदाहरण सकर्मक क्रिया के अंतर्गत आएंगे। तो बच्चों, आपने आज क्रिया के विषय में जाना, क्रिया की परिभाषा पढ़ी और क्रिया के दो उदाहरण अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया के बारे में पढ़ा। धन्यवाद बच्चों।